हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO A16e के कीबोर्ड सेटअप के बारे में। सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। कीबोर्ड सेटअप करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम सेटिंग्स ओपन करेंगे, सर्च बार पे क्लिक करेंगे और यहीं पे हमें कीबोर्ड शो हो जाएगा। यहीं से हम काफ़ी कुछ सेटअप कर सकते, जैसे कि आप लोग को काफ़ी सारे इमोजीस मिलेंगे, जी I F मिलेंगे, यहाँ से आप लोग ट्रांसलेट भी कर सकते, वॉइस भी यहाँ से कर सकते। थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम डायरेक्टली थीम्स को चेंज कर सकते, क्लिपबोर्ड मिलता है, टेक्स्ट को एडिट कर सकते, वन हैंडेड मोड यूज़ कर सकते, फ्लोटिंग यूज़ कर सकते, ठीक है। सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम और भी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते, जैसे कि लैंग्वेज हो गया, प्रेफरेंस में हमें यहाँ पे लेआउट वगैरह चेंजेस कर सकते हैं, उसके बाद थीम्स वगैरह चेंज करना तो ये भी कर सकते हैं। टेक्स्ट करेक्शन में हमें ऑटो करेक्शन का स्पेशल फीचर मिलता है, एंड जी लाइट टाइपिंग हो गया, वॉइस टाइपिंग हो गया, क्लिपबोर्ड, डिक्शनरी, एक्स्ट्रा, इतने सारे फीचर्स हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो मतलब कस्टमाइज़ की बात करें तो काफ़ी कुछ यहाँ पे हम जो है कीबोर्ड में कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.